परोडो रुपया खर्च करते हैं, परंतु अंदर में अपने अंत्य कर्ण की शुद्धी का विचार नहीं करते हैं। दक्ष प्रजापती को कहा कि देपु दक्ष, मैं ब्रह्मा और शीव, ये तिनों एक हैं। कोई सुस्ता हो कि मैं शीव का अपमान कर दू और विच्णु की आराद ना कर लू असंबव है। शीव को प्रसंद कर लू और विच्णु से द्वेश करू तो असंबव है। हम तिनों एक ही तत्व हैं। इसलिए आएंदे किसी प्रकार से ऐसा भेद मत रखना। सभी ने भगवार विच्णु की इस्तुती गाई और सब अपने अपने स्थान पर चले गए। फिर वही सती जी हिमाले के यहाँ पारवती जी के रूप में आउतार ली और फिर पुने शंकर भगवार को उन्दी गई। यह इतना पवित्र आख्यान है जो ब्यक्ती भक्ती भाव से इसको सुनता है जाने में अंजाने में जो भी उससे अपराद होते हैं वो सारे अपराद सारा अधर्म इस चरित्र के सुनने से वैसे ही बह जाता है जैसे दच्छ प्रजापती का सारा अधर्म बह गया था। इतना पवित्र चरित है तो मैंने आपको पहले कहा था कि उनके दो बेटावी थे प्रियवरत और उत्तानपाद प्रियवरत बड़े पुत्र थे उत्तानपाद छोटे पुत्र थे तो देखो यहां कहना तो चाहिए प्रियवरत का वंस प्रियवरत का वंस तो नहीं कह रहे है पहले उत्तानपाद का कह रहे है बड़े का वंस क्यों नहीं क्योंकि बड़े का जो वंस कहा जाएगा वो पांचमें सकंद के अंदर काम आएगा और उत्तानपाद का वंस है उसको कहा जाएगा वो चोथे स्कंद के काम का है क्योंकि उत्तान पाद के एक ध्रूव नाम का पुत्र था अब ये ध्रूव का उपाख्यान चलता है पहले शीव उपाख्यान जिसमें धर्म का निरूपन हुआ अब काम का निरूपन होता है काम माने इच्छा मनुष्य के मन में कामनाएं बहुत उड़ती है पर वो कामनाओं को पूरा भगवान से करवाना चाहिए तब वो काम में पवित्रता आती है और स्वात्मों द्योग से स्वैप्रयाद से या अपने अज्यान के साथ मिल करके कामना को पूरा करना चाहते है वहाँ जीव फस जाता है बात तो बहुत छोटी सी थी द्रू अपने पिता की गोद में बैठना चाहता था क्योंकि द्रू का छोटा भाई पहले से ही गोद में बैठा हुआ था बच्चों के मन में रहता ही है कि वो उखता है समय करो उखता है तो द्रू जी भी बैठने के लिए प्रियास करने लगे तो उत्तम नाम का जो छोटा भाई था उसकी माँ थी सुरूची सुरूची ने मना कर दिया ए द्रू पिता की गोद में मत बैठो क्यों मा नाए नाए मैं कहती हूँ ना यदि तुम्हें अपने पिता की गोद पसंद है तो तुम जाओ भगवान की आराद ना करो और तुम सुनीती के बेटा हो ना उसकी जगे मेरे बेटा बनो और मेरे बेटा बन करके फिर बाप की गोद में बैठो अब देखियां दो बार थे द्रू उपारख्यान को बहुत संक्षेट में इतने में समझा देते हैं कि या अब द्रू का अपमान हुआ या भगवान के बजन का अपमान हुआ परहे दिक्ता है कि द्रू का अपमान हुआ द्रू का अपमान हुआ वो अपमान द्रू ने कुछ समझाई नहीं द्रू के मन में दुख हुआ इस बाद का कि भगवान के बजन का इतना अपमान मेरी माँ जानती नहीं कि भगवान के भजन का कितना प्रभाव है इसको तो इतना इमामने भगवान का भजन करने पर तेरे याँ जन्म लेंगे अरे जिशी मुनीतों जन्म मरन से छुटकारा पाने के लिए भगवान का भजन करते हैं और ये कहते हैं कि भगवान का भजन करके मेरे जनम लो कितना घोर घोर भजन का अपमान किया भगवान का भी अपमान करते तो सेहन कर लेते लेकिन भगवान की प्राप्ती का जो सादन है उसका अपमान करना ये भगवान को भी आसाई होता है कितना बड़ा अप्राद किया मेरी माने और काल वगवाम का भी अप्मान किया मैं थूटा बच्चा पात बरका वगवाम की आरादना करते करते मरूँगा तब तक क्या ये जीवित रहेंगी क्या इतना भरुशा इनको और क्या हमारे पिताजी जीवित रहें बे अत्वा क्या इनके पास राज्यवी अक्षिन रूप से बना रहें गा ये शरीव को नित्य मान रहे णर काल को भी नित्य मान रहे आझ को आवस्ता है उसको सदा के लिए मान रहे कितने बड़ी भूल कर रहे है और भगवान का बजन का कितना अपमान कर रहे है जुरू जी उसी समय अपनी जन्मदा मा के पास गए और कहा कि क्या करना चाहे कि बेटा तफश्या करो भगवान का बजन करो कि मेरी माने ऐसा क्यों कहा कुछ देखो आदमी तो कई प्रकार की बात बोलता है दुकान में तो बहुत सामान होता है पर हमको जो प्रिय लगे अच्छी लगे वोई तो सामान हम खरीते है हर आदमी के सबाव में वाड़ी में अनगलग बाते निकलेंगी तुमको तो अच्छी से अच्छी बात लेनी चाहिए तुम्हारी माने बहुत अच्छा कहा है कि भगवान का बजन करो फिर जनम लेो और ये लो इदर की बात की बिचारी मत करो कीवल भगवान का बजन करो अच्छी बात को ग्रैम करो सार सार को गई रहे थोथा दे उड़ाए संतों ने कहा है कि जैसे छाजला होता है जिसमें क्यों वगएर कोई उना के साफ करते है कंकर मीचे रह जाता है और अच्छी अच्छी चीजें बाहर निकल जाती है इसी प्रकार सादू का सभाव होना चाहिए सादू ऐसा चाहिए जैसा सूत सुभाव सार सार को गई रहे थोथा दे उड़ाए घाव उसमें छोटे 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 तुस होते है और किनके होते है छाजले में लेके यूँ उड़ाते है तो जो हलकी एपलकी चीजे वो बाहर उड़ जाती है कंकर वगरे अलग हो जाते हैं और बाकी छाजले में अनाज सुरक्षित रह जाता है ऐसे सादू का सुभाव होना चाहिए बेटा सार बात को लिए बजन को बस इतना ही लिए भगवान का बजन करना है द्रूजी के मन में क्या इच्छा थी बाप की गोद में बैठने की भगवान के आराजना के लिए निकले तो उतके मन में ये आया कि अक्तुर्श्ष्टी का उतक्रिष्ट पद कैसे मिलता है वो मुझे मा को बताना है कि भगवान के बजन से तो सर्वोत क्रिष्ट पद मिल सकता है आपकी गोद बाप की गोद तो उसके सामने बड़ी तुच्छ रहती है निकल पड़ा अकेला बच्चा बीच में नारग जी मिल गए नारग जी ने खूप बैकाया उनको क्या करोगे ने भजन करके बेटा हमने बहुत भजन करके देखा है केकी लोग कहते हैं अरे क्यों सत्संग में समय खराब करते हूँ ये काम को क्यों बातें बातों से बातों से क्या होगा है बातें बनाते हैं सब अपना पुछ आजिवका का प्रबंद करो और कुछ करो तुम सत्संग करते रहते हो एक व्यक्ति यहीं की बात है कि शेड़ जी की जमाने की बात सुनी है ऐसी मराजी नहीं बताई थी प्रवचन में कि वो यहां आता और पांदस दिन वहां कमा करके फिर वापिस महीने बर में जितना खर्चा होता उतना वो कमाना था वो यहां सत्संग करता फिर चला जाता और दो चार दिनों में कमाता महीने बर में जितना खर्चा होता उतना कमा करके वापिस यहां के सत्संग करता उसको सत्संग कितनी प्यारी लगती होगी अस्तु तो सरवोत कृष्ट पदप्राप्त करने की इच्छा से जब ये निकले तो नारजी ने कहा कि बेटा हमने बहुत सक्संग किया है हमने बहुत बजन किया है भगवान ऐसे नहीं मिलते हैं चलो तुमारे पिता को मैं समझा देता हूँ द्रूजी ने कहा हमाराज आपकी बात मेरे अंदर इसलिए नहीं बैठेगी कि मेरे मोवी माने जो वचन कहे उससे मेरा हिर्डे तूट गया है अब पूटे पूटे घड़े में पानी कैसे ठैरता है वो पानी तो धिरे धिरे शिरता रहता है न ऐसे ही मेरा हिर्डे तूट गया मैं अब भजन के बिना रह नहीं सकता हूँ आपका उपदेश लगता नहीं मुझे पदम त्रिभवनो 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 क्रिश्टम वो तुमें लेना ही चाहता है बहुत प्रसंद हो ये नारज जी कहने लगे मैं यही सुनना राता था बजन से कल्यान नहीं होता है द्रो बजन का जो लक्ष होता है उस लक्ष से कल्यान होता है आज हम लो परमात्मा की प्राप्ति का लक्ष बनाए बिना बजन करते हैं सत्संग करते हैं उससे देरी लक्ती है स्वभाव देवी से सुधरता है कार्ण कि हमारा लक्ष नहीं है लक्ष तो है हमारा संसार की प्राप्ती का और भजन साधन की बात सुनते हैं और करना है इसलिए करते हैं लेकिन परमात्तत्य की प्राप्ती ही करना है इस भावना से हम भजन नहीं करते हैं नारजी ने का मैं तुम्हें बढ़िया सुन्दर मंत्र देता हूँ एक द्वाद शाक्षर मंत्र है ओम नमो भगवते वासु देवाये अब गुई नारजी देखो पहले परिक्षा के लिए का कि तुम भजन वजन को छोड़ो छोटे बच्चे हो एक सिंग दारेगा तुम्हारे तो प्राण निकल जाएगे हाथी को देखोगे इतने में ही तुम तो गायब हो जाओगे हाथी आके सून में ले जाएगे क्या करोगे जंगनों में जाएगे उन नारजी कहने के नहीं नहीं जाओ पर मैं बताओं उस स्थल पर जाओ कहा मदुवन में जाओ मदुवन क्या है मदुवन वो स्थल है जहां भगवान ने बड़ी प्रेम मैं हस मैं लिलाए की वहाँ जाकर तुम प्रेम पुरवक ओम नमो भगवते वासु देवाय का मंतर का चाप करना हो सकता है लक्ष के ऊपर जृड देने पर मन भी जृड होगा इंद्रियां भी जृड होगी लेकिन प्रारंब में कहीं मन दूसरी बात को याद करने लगे तो सिदा किसी लीला में प्रवेश कर ले लगे ये मन को एक खिलोना देना है जैसे छोटा बच्चा होता है ऐसी मन होता है बच्चे को कभी राजी करना होता है तो माई खुण-खुणिया ले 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 खुण-खुणिया ले खुण-खुणिया ले संतों ने अपने मन को बताया है जब संसार में मन जा तो इस मन को राम बजन का खुन-खुणिया देदें खुन-खुणिया में आवाज आती है कुछ उसमें भरेवे रहते हैं कंकरवगरून के आवाज आती है चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन-चुन- दीपारे फ्जाँ खलए सितर राम सितर राम कि उसको देखने में आखा लों कैसे मदबवाऻ उसे कैसी पलीन आज़ नाही णरन लेता है फ्जाँ सितर राम सितर राम मिस्री है कोई और कोई मिठा पडार कै कोई पेड़ा है जो तोश्य हो वो राम को सिता राम को भी चूस चूस करके लेता है ये क्या है? अपने मन को आनदित करने का तरीका है कही तरीक है तो कहीं मन अधर-धर चला जाए तो भगवान की किसी भी लीला में चले जाए चाहे प्रेम की लीला हो चाहे युद्द की लीला हो भगवान को लीला धर है कही लीला करते है किसी लीला में प्रवेश करवा देता है जब बच्चा घर में उपद्रव करता है तो मा क्या करती? पार साला भेश देती है अब पार साला चला जाए पार्चाला के जाकर सुदर जाए ऐसे ही इसको लीला में प्रवीश करवाजे था नारजी के उपदेश से ध्रूजी ने ऐसा ही किया सौर श्रिष्टी में हाकार मच गया छे मैने की उनकी तफस्या बढ़ी दिचित्रू ही एक दम भगवान के रूप में उत्तलीन हो गए वहाँ उनको काल का कोर का कुछ भी बोध नहीं हुआ हाँ पार मच गया देवताव में कि हिप भगवान आप इनको दर्शन देओ दर्शन देओ तो देखो भगवान अब ध्रूजी के पास आए तो दर्शन देने के लिए नहीं आए तो भृत्य दिद्रिक्षया भगवान अपने सेवक का दर्शन करने के लिए आए भगवान से पूछा जाए कि आप दर्शन लेने के लिए कितनी वार गया एक वार गया दुरू के पास दर्शन दोने की इच्छा से गय भगवाद, दर्शन देने की इच्छा से नहीं गये धृत्य दिद्रिक्ष है आज़ अगों को पता ही नहीं द्रूजी को पता ही भगवाद के कपोल से, कपोल का अपने संक से इस परश करवाया है द्रूजी के यो आकड़े साक्षा भगवान को दन्दवत प्रनाम किया और क्या मदुरस्तुति गाई है यूंतः प्रविश्यममाम ममवाचिममाम प्रसुपता लोग कहते हैं भगवान कहा है कि भगवान अपने अंदर है कि अंदर कहा अंदर तो ये शरीर का थेला यूं अ अंदर भगवान नहीं मिलेंगे एक आदमी ने बोड़े बाड़े आदमी ने कहा कि महराद आप कहते हो इह में भगवान रहते हैं कहते हैं गीता बोलती है सरवस्यचा हम इर्दी सन्निविष्टा है सब के हिर्दे में रहता हूं ये डाक्तर लोग हाट का उपरिशन करते हैं क्या इनको भगवान मिलता है भगवान के दर्शन होते हैं क्या इनको क्या जबाब दे कोई तो वहाँ हिर्दे का अर्थ क्या है हिर्दे का अर्थ होता है कि बड़े छिपेवे गुप्त रूप से भगवा है हिर्दे का अर्थ ये हार्थ है इतना नहीं है इसको तो हम बोलते है क्योंकि छिपावा रहता है हट्डियों के इनके पीछे रहता है यह जो यह हट्डिया इनके पीछे रहता है हाथ का उपरेशन करते हैं तो हट्डियों के अंदर से उस हाथ में निकागे साफ करके रुआपिस उसको रखते है तो हाथ के अंदर भगवान नहीं विचारों की क्याराई में भगवान दुरू जी कहते हैं कि आपको पैचानने का सबसे बढ़िया तरीका है क्या? योंता प्रविश्यममवाचमिमहम प्रसुप्ताम संजीव यति हम जो बोलते हैं ये बोलने की ताकत किस से मिलती है? नेत्रों से देखते हैं तो देखने की ताकत किस से मिलती है? कानों से सुनते हैं तो ताकत किस से मिलती है? कहते हैं ये तो प्राणों से मिलती है तो प्राण हमारे शरीर को कायम रखते हैं इन प्राणों को शक्ति देने वाला कौन है अन्यास, चहस्त, चरण, स्रवन, त्वगाद, इन प्राणा इन प्राणों को भी कोई शक्ति देने वाला है न वो कौन है बड़े सी बड़ा नास्तिक आ जाए बड़े सी बड़ा नास्तिक एक संत के पास एक बहुत बड़ा नास्तिक पहुंचा उस नास्तिक ने कहा कि महाराद ने सुनाया आप बहुत तारकिक है मेरा तरक है कि भगवान नहीं है आप कहते हो भगवान है तो आप सिद्ध करोगी भगवान कैसे है संतों ने कहा कि मुझे तो कोई माता फोड़ी करनी नहीं है आपसे माता फोड़ी नहीं करनी है संत खुला बोगा, माता फोड़ी नहीं करनी कै नहीं मैं नम्रता से पूसता हूँ नम्रता से पूसते हो तु बता देता हूँ कि भगवान को छोड़ो यार वैसे बोल भगवान को छोड़ो अपने को भगवान से क्या ले ना बैठे तो आप रमदोई है ना आप बताओ कि आप हो की नहीं भगवान को छोड़ो आप हो की नहीं मैं तो हूँ तो आप अपना होनापन दिखाओ पहले एक वाक्य में चुप हो गया आप अपना होना पन दिखाईए कि मैं होना यह नहीं हो, यह नहीं हो यह नहीं हो, यह नहीं हो यह नहीं हो, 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 यह नही भगवान तो विश्वस नीव होते है जब आप नहीं कहते हैं भगवान है नहीं हम कहते हैं आप होई नहीं आप होई नहीं ये तो शरीर है शरीर तो मरने वाला है आप कहा हो चुपोगे समझता कि रहे बात हम कुछ और है छिपेवे भगवान तो जो मल्ग, बुद्धी, इं प्रणाना रूत में हुआ है, बीज एक छोटा साथ बीज होता है बटका, वो बीज कितना विशाल विरिक्ष बनता है, उससे कितने और बीज निकलते हैं, कितने बीज निकलते हैं, ऐसे अनंत शक्ति संपन्न प्रभु आप है, पर अब एक बात को मैंने देखा है, कि एक तो होता है, भगतर ही होता है, ग्यानी, उसमें आपको भगती बहुत अच्छी लगती है, और सादक के लिए भगती बड़ा सरल सादम महसूस होता है, अरे वह या तुम अपनी बात करो ना, तुम किस लिए मेरी भगती कर रहे थे, कि मराज मैं तो भूल बाल गया, मैं तो इत बताया था ना, कि मां के जब दूढ ज़रने लगता है, तो मां देखती है कि मेरा बेटा भूखा है, वो बेटा भूखा है, इसी प्रकार से टूज्जी माराँ कहते है, कि आप, आपकी जो इक कर्पा velocity कर्पा हुता है, इस कर्पान उता से ऐसा लगता है, कि मेरा मनौरत भी भी ऐसे फल होने वाला नहीं है, भगवान ने का मैं जानता हूँ, वेदामति जवसितम, तेरे निश्चे को पैचान गया, 36,000 बरस तक पहले साचन करो, और फिर तुम उस अस्थान को प्राप्त करोगे, इस अस्थान पर सब लोग परिक्रमा किया थे, भगवान अंतरित होगे, द्रूजी मराज बैट करके रोने लगे, कि आनम तो तभी आता, जब हम अभी उस अस्थान को प्राप्त होते हैं, लेकिन मैंने भगवान से क्या मांगा, हमें तो भगवान से केवल उनके चर्णों का अनुराज मांगना चाहिए था, सुने हमा, ये काम के अर्थ आए, पहले अर्थ का अर्थ आए, अब काम, काम की पूर्ती द्रूजी भगवान से करना चाते हैं, और भगवान के साथ जब जुड़ गएं, तो अपने काम में जो कमी है, कि मुझे क्यां काम ना करनी चाहिए थी, और मैंने क्या काम ना की, इसका निराकरन खुद ही करने लगे कि मैंने त्रगुवन का उत्कृष्ट पद क्यों चाहा क्यों काम ना की मुझे तो भगवान की ही काम ना करनी चाहिए थी इसलिए सजनो धर्म को भगवान के साथ जोड़ना चाहिए काम को भगवान के साथ जोड़ना चाहिए अब द्रू जी आये तो द्रू जी के आते ही सब बड़े प्रसन्द हो गए इसमें सुरू जी तो इतनी राजी हुई इतनी राजी हुई आते ही अपने जन्म वाले पुत्र के साथ ने द्रू के साथ बहुत प्यार किया अरे तू अरे तू तू आ गिया, तू आ गिया। मेत्रे जी कहते हैं कि विदूर जिसके उपर भगवान प्रसन्नों उस पर स्वाभावी की सब लोग प्रीम करने लग जाते हैं। यसके प्रसन्नों भगवान गुलेर मेत्रिया दिविर हरी तस्वी नमंति भूदानी निम्नमाप इवस्वयम। वैसा जैसे पानी स्वते ही धलांस की तरफ जाता है, ऐसे ही भगवान की प्रक्रपा को जो प्राप्त कर चुका, प्रसन्नता को प्राप्त कर चुका, उसकी तरफ सब छुकने लग जाते हैं, क्या पिता को आनंद का अनुबह हुआ, जन्म देने वाली मा और जो व्यंगे सब को बड़ा आनंद मिला, राजा ने फिर समय आने पर अपना राजपाट ध्रूप को दे लिया, और राजा वन में चले गए, राणी भी वन में चली गए, उसके बाद ध्रूजी सासक बने, थोड़े दिनों के बाद उनका छोटा भाई था, वो यक्षों के द्वारा मा आ गया, तब ध्रूजी ने यक्षों से युद्ध किया, युद्ध करने पर वहां मनुजी आये, कहने लगे कि देखो तुमने भगवान की भक्ति की है, जिस आदमी को लोग बड़ा मानते हैं, उस आदमी को बहुत एक-एक कदम फुंपुंपुंप करके रखना चाहिए, क्योंकि बड़े आदमी का जहां सावी दोष होता है, वो सब को दोषी बना देता है, इसलिए तुमने भगवान की बड़ी भक्ति की है, दो युद्ध बंद करो, युद्ध मत करो, युद्ध करना भगवान की भक्त का काम नहीं है, कहा कि हमारे भाई को मार दिया, कि अच्छा तमारे चाही को इन्होंने मारा और तुम इनको मारोगे तो फिर तमारे में और इन यक्षों में अंतर क्या रहागा? वो मारा तुमने भी मार मेंえ? तुम भगवान के भगतो हो, भगवान के दर्शन किये वे हो तुमारे अंदर से क्षमा का भाव पैदा होना चाहिए ओ अराज भूल गया इसलिए द्रोजी को देखो लोग कहते हैं द्रोजी को भगवान मिले तो क्या हुआ एक वार एक जगे आया कि द्रोजी को भगवान के दर्शन होए न तो जितने जिसी मुनी मगर्दे साफ जो है अराज होए हरताल कर दे कि हम भगवान का भजन नहीं करेंगे क्यों कि ये लोग जो है भगवान बहुत पक्ष करते छोता सा पांच वरस का बच्चा छे मेने भजन किया उसके सामने कितने गिड़गड़ा ये भगवान और आज याओ इतने इतने बरसों से लगे हुए हैं हमसे मिलते ही नहीं तो भगवान पक्षपात करते हैं सब रिशी मुनी आपस मैसी गोश्ठी कर रहे हैं इतने में एक ब्राम्वन आया ब्राम्वन आकर का रिशी मुनियों से का महराज एक बहुत सुन्दर जंगल है आप लोग ठोड़ा सेर सपाता करियाओं अभी आप बड़े चिंतितों ठोड़ा घूमियाओं आपका माइड फैस हो जाएगा दिमाग एक्तम स्वस्थो जाएगा ऐसी सुन्दर प्रकृति का आपको द्रिश्य दिखायाएगी कि चलो भगुटन तो हो रही है चलो इस मादे से भूमियाओं तो कहा कि चलो भगुए कहा किदर चले कि मारा नोका में बैठ ले है ये नोका आपके लिए लाया हुए आप नोका के अंदर बिराजमानों और नदी के उस पार चलते है कि चलो तो वो नोका ले करके रवाना वे रवाना दूर चलते चलते के ये ये सफेद सफेद क्या दिखता है कि ये सफेद सफेद तो पहाड है सफेद पहाड इनके उपर एक भी व्रिक्ष नहीं ये सपेदिकाय की है कोई बर्फ जमा अगर नहीं बर्फ नहीं तो ये जुजी जितनी वार जनम ये तपस्या के उनकी हड्या लाला करके या रखी है और उन हड्यों से इतना बड़ा परवत बना है और इतना परवत बनने के बाद जब उनका पूरा तपोबल सफल हो गया तो फिर भगवान ने उनको दर्शन दिये थे तो वो घबराए क्या इतनी तपस्या हमको करनी पड़ेगी कि नहीं नहीं अब ये आप दाए ये हम नहीं कहते है हमने तो आपको इस द्रूजी के हड़ी के परवत बता दिये तो बाबा इससे तो हमारा कलिजा फटता है हमने तो सुना की भगवान के अंदर दया नहीं है ये भगवान तो छे मेने में दर्शन दे करके बड़ा पक्षपात किये हमारे पर दया नहीं किये लेकिन अब तो भगवान की दया उता समझ में आ रही है प्रामन वापिस खुमाओ इस नोका को और हम वहीं जाकर के बैठ करके भगवान की विशेश आरागना करेंगे रोखेंगे ये भगवान हमको द्रूगी तरह से इतने पहडों से हड्डियों को इकटा करने की बात दर्शन मत देना करना है सो अभी आप करदो इतना हमको सताना मत वापिस आए ब्रामन ने वो गुमाई लोका किनारे पर आए और किनारे पर आते ही जब ब्रामन को धन्यवाद देने के लिए संतमापुर्शियों मुड़े तो ने लोका है ने नदी है ने वो ब्रामन है सोब जाएं हो गया तो उन्होंने रिश्योंने वहीं से भगवान से प्रार्थना की प्रभो बड़ी तयान हूँ द्रू की इतनी हड्यां जैसी हड्यां मत करवा देना बहुत रोकर की भगवान से प्रार्थना की तो भगवान पत्का उनके पास प्रगट हो गए कहने लगें कि हे महत्माओ नर्वस मत होना निराश मत होना हर भक्त की अपनी अपनी भक्ती का अलग-अलग स्वरूत होता है उसके अमसार अलग-अलग बाते होती है ऐसे द्रूजी माराथ और वे द्रूजी माराथ फिर आगे फिर आगे चले गए जो है तपश्या करने के लिए अपने बेटो कुराथ गद्दी दे चले गए तपश्या करने तपश्या करने गए बद्री नारायन में तो तपश्या करते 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 एक दिन उनके सामने भगवान के दो पार्षद आए नंद और सुनंद दोनों ने का अमरा जी विमान है इस विमान में आप विराजमान होगे विमान पर विराजमान होगे विराजमान होने के बाद मेरी मा के कारण से मैं भक्ती में लगा मेरी मा कहा है तो का आपकी मा आगे जा रही है तो मृत्यू के सिर के उपर पैर लग करके दूजी महराज उस विमान में बैठे थे मृत्यू के सिर पर पैर लग करके मिर्ट्यो और मूर्धनी पडम कृत्वार और नारजी महराज ने इनी आख ध्रूजी का उपाख्यान फिर प्रचेताओं की सभा में कहा मेत्रे जी ने कहा कि देखो हम केई कठाओं का महत्मे जानते परन्तु जो ध्रूचरित्र का महत्मे है वो और किसी चरित्र का नहीं है प्राजय काल या सायव काल कभी दी पूर्णिमा हो सिनीवाली अमावस्या हो द्लादशी तिथी हो श्रवन नक्षत्र हो या कोई तिथी क्षय होती हो जयतिपात होता हो संक्रमान का काल संक्रामती होती हो रहिवार का दिन हो इत्यादी इत्यादी हो और तीर्थ पाद पदाश्रे है और गंगा जैसा तीर्थ है उस तीर्थ के पास ते दिये द्रूचरित्र सुनते है तो क्या मिलता है भगवान के बैकुंत में अपना स्थां रिजर्व किया हुआ मिलता है इतना बड़ा ध्रूज सरित्र का ये माहा मिलता है विदुर जी ने कहा कि देखो मराज आप हमारी कथा को और आगे बढ़ा रहे हो आप ने कहा कि प्रचेताओं को ये नहीं प्रचेता क्या है कि प्रचेता कुछ नहीं है द्रूजी के वंस के अंदर के ही राजा लोग हुए एक अंग भी उनके वंस में हुआ था जटापटे में बिना सोचे समझे उसका एक विवाव हो गया उसके कारण से उसकी संताम बड़ी खराब हो गया मृत्यू की दो ही थी उसके साथ सुनी था उसके साथ विवाव हो गया जटापटे में विवाव कर दिया विवाव एक ऐसा काम बहुत धेरी के साथ करना चाहिए तो ऐसे ही जटापटे में विवाव कर दिया तो उसके संतान वेन हुआ वेन तो वो वेन हुआ तो बड़ा दुष्ट राजा हुआ वो वेन भी कैसे हुआ कि पहले तो कोई लड़का था नहीं पहले कोई लड़का था नहीं और फिर उसके बाद उसने यग्य किया और यग्य करने पर यग्य के अंदर से अगनी प्रगत हुई और एक सिद्ध खीर दी गई और उस खीर का भोजन किया भोजन करने पर अधर्म का अंस वेन पैदा हुआ वेन अब वेन इतना दुस्ट वो दुस्टता कहां से आई वो दुस्टता आई अपने माता से आई क्योंकि माता मृत्यू की दोहिती थी तो मृत्यू का धर्म उसमें था तो वो वें इतना उदंड इतना उदंड देखो वो भगवान की सता ही स्विकार नहीं करता था सेड़ जी ने लिखा कि पापी का संग करें तो इतना दोश नहीं है नास्ति का संग कभी नहीं करना चाहिए नास्ति कौन होता है नास्ति को वेद निंतक है जो वेद को न माने शास्त को न माने भगवान को न माने महापुरुशों के वचनों को न माने वो होता है अनास्ति तो वेद को न माने भगवान कौन होता है संतों ने समझाया कि अरे भहिया यद्य वगरे करने दो क्यों? यह भगवान की आगया है शास्त की आगया है कि नहीं कोई भगवान आगवान नहीं होते जो भगवान को न माने उसका संग कभी नहीं करना चाहिए बड़ा उत्र राजा था तो संतों ने देखा कि ऐसे नास्तिक, राजा हो जाएंगे, जो भगवान को नहीं मानते, और भगवान के विदान को नहीं मानते, वेद को नहीं मानते, इसे प्रजामे अधर्म बहुत बढ़ जाएगा, तब उन्होंने कोपागनी से उसको वहीं पर मार दिया, उंकार कर दिया, और वो अपने आ इसका जो शरीर था उस शरीर का मन्थन किया माने उसके जांगों का मन्थन किया तो एक कारा करूता नाता चपते मुख वाला और बहुत ही छोटे कद वाला एक आदमी पैदा हुआ जिसके दात बहुत बहुत बाहर आए वे थे करूँ मैं क्या करूँ मुझे क्यों बनाया ऐसे बुला तो का निशीद बैड़ जा तो बैड़ जा तो बैड़ जा तो बैड़ जा कार क्या हुआ कि तु यहाँ अब तु हमारे काम का नहीं चला जा तो वो चला गया पर्वतों में चला गया तो निशाद जाती वहां से बनी वो निशाद जाती, निशीद से निशाद हो गया फिर उसके शरीका मंधन किया तो साथ-साथ भगवान, विश्नु और लक्ष्मी जी पृधु और अर्ची के रूप में आवतरित हुए ये माराज पृधु और अर्ची विश्नु पृधु के रूप में और बाई बुझासे भगवती लक्ष्मी अर्ची के रूप में आवतरित हुए ये भगवान का आवतार है पृधु अब पृधु का चरित्र सभी जानते हैं खूब उनकी प्रसंसा होने लगे तो प्रसंसा से देखो हम लोग तो राजी होते हैं लेकिन स्थेष्ट पृष होते हैं वो लगजित होते हैं उन्होंने कहा कि देखो ये चातु कारिता है चातु कारिता मनुष्य को लगजासिल मनुष्य को बहुत तकलीख देती है हमारी कोई विशेष्टा देखी नहीं जानते नहीं और तुम विशेष्टा करवाद करते हो हमारी तो प्रभवो याद्मने स्तोत्रम जुगप्शन चपिविश्टुता रेमंदत परमोदारा पोरुशम्वा विगत लितम ऐसे हमारी प्रसंसा मत करते हो लेकिन काम आने खुब उनकी प्रसंसा गई गई और फिर मेत्रे जी कहते हैं कि एक वार बड़ा भेवकर अकाल पड़ा सारी प्रजा हाई त्राई करने लगी ने गायों को गास मिले ने जंता को अन मिले ने पानी मिले तिगरी तिगरी माने अन घास भूस अन और जल अन और जल की तो मनुशों को जरूत है घास अगरे की और पानी की तो है सभी को जरूत है जो भी पशु पक्षियों ले सार्थ हाई प्राई करने लगी तो पृत्वी ने कहा पृत्वी से कि पृत्वी क्या बात है तो ये अन्द जल ने तो जल का संग्रे करती है और ने तो अन्द का उत्पादम करती है बात क्या है तो पृत्वी कुछ नहीं बोली तो क्रोध आया क्रोध आने पर धनुस्ताना तो पृत्वी गाय बन गी गाय बन करके दोरने लगी उन्होंने देखा कि गाय बन जाओंगी तो फिर ये मुझे मारेंगे नहीं तो पृत्वी राजा के सामने भी समस्या हो गी अब गाय बन जीब क्या करो गाय को तो मारना अधर में है पर अंतु उन्हों फिर भी उन्होंने बान से उनको धंकाया तो सही वो बार्पना करती है कि महराज आप तु मेरा उतार करने वाले वरा लुप से पदारने वाले वाले आप मुझे आज मारों से मारों भी तो फिर तु क्यों नहीं देती है हमको अन जल वगर क्यों नहीं देती है तो कहने लगे महराज आपके सासन में आप देखो कितना पाप और अच्याचार बढ़ रहा है पाप और अच्याचार बढ़ता है तब अन्न और जल की सबसे बड़ी समश्या होती है खाने को अन्न नहीं मिलता पीने को जल नहीं मिलता चोरी भूजे दर्लों के हम यग्याते अक्रसमाऊ शबी यहाँ जितनी वस्तों का मिरमान होता है वो यग्य के लिए होता है यग्यमाने एक दूसरे की सेवा के लिए होता है और यहाँ लोग चोरी करते हैं दूसरे का अपने अंदर समाविष्ट करना चाहते हैं यदि आप वास्तों में इस प्रजा का हिप करना चाहते हो तो पहले चोरों को नश्ट करूँ दुष्ट आत्माओं का नाश करूँ और उसके बाद मेरे से आप चाहे जो कुछ चाहे जो कुछ ले सकते हो तो एक बचड़ा बनाओ, एक दूने वाला बनाओ, मैं आपके प्रजा के लिए क्या सारे ब्रह्मांद के लिए अपने अपने चीज़ देने के लिए तैयाद तो राजा प्रिथो ने मनु को तो बचड़ा बनाया, स्वयम ने उसको दूहा, तो साब आउश्री है, अन्न है, वगरे, सब चीज़ उन्होंने दूली देवताओं ने देखा कि अपने भी ऐसा ही करो, तो उन्होंने भियस्पति को बचड़ा बनाया और इंड्र को दूने वाला बनाया, तो देवताओं ने अपनी चीज़ दूली देखो एक गाई ही ऐसी है, तो ब्रह्मान्द में समस्त योनियों में रहने वाले प्राणियों की आविश्यक वश्तू दे सकती है लोग कहते हैं, गाई के अंदर 33 करोड देवता कहां रहते हैं, जब गाई को मारने वाले लोग गाई पर तलवा कलाते हैं तो उसमें से देवता क्यों नहीं प्रगट होते हैं, वो देवताओं की शक्ति को जानते नहीं है देवतार रहते हैं इसका अर्थ क्या है देवत को शक्ति रहती है गाय के गोबर में लक्ष्मी रहती है गाय के छिंगाच में गाय के गोमुत्र के अंदर सरसुति का निवास है गाय के थनों में समुत्र का निवास है गाय के पीट पर इसलिए गाय को पूरे सरी पर सैना ना चाहिए पूरे सरी सारे देवताओं की पूजा होती है एक गाय को हमनों पाल लेते हैं तो सारे स्कृष्ष्टी की सारे देवताओं का ब्रह्मा अधिका सब का पूजन हो जाता एक गाय की सेवा करने से हरा हरा घास, मीठा घास और जल पिलाएं सारे प्राणियों की सेवा हो जाती है सब प्राणियों और कोई एक एक प्राणियों को बोजन कराने वाला आज तक तो कोई हुआ नियर आगे कोई होगा नहीं स्रिष्टी के सब मनुश्यों को भजिन कराने का अपुन्य कोई ले नहीं सका लेकिन एक गाय तेख ले एक रिशी थे राजा ने उनको किसी अपराद से जूटे ही अपराद से पकड़ लिया जबकि रिशी का कोई अपराद था ही नहीं राजा को बाद में चला पता चला तो राजा बड़ा दुखी हो गया कहने लगा महराज मैंने जुटे ही आपको पकड़ लिया अब मुझे कोई आप जो आगया दीजी में क्या को आपको मैं राजी दे दूँ का कि नहीं तो भी प्राइस्टित नहीं होगा अब मैं सोला दे दू चांदी दे दू राजी ना कुछ नहीं हो प्रिप्टी दे दू तो नहीं होगा इससे प्राइस्टित नहीं होगा तब वो राजा चिल्तित हो गया ब्रामनों से पूछा कि ब्रामनों इस रिशी का अफराद कैसे दूर हो मैंने राजी तक दे डाला तो ब्रामन ने कहा कि आप ऐसा मत करो इनको एक गाय दे रे तब काले ने बड़ी सुन्दर अच्छी ब्याई होई गाय सफेक कपिला गाय ओ लाए रिष्ट पुष्ट ताजी इस्वक्त और बड़ी सौमी और साथ में उसकी बचड़ा गाय बचड़ा लेकर के महराद मैं आपको ये देता हूँ अब तो क्षमाद है अब ये गाय आगे अब क्या है तेरे सारे अप्राण क्षमाद है गाय दे दिया तो तुने सारे ब्रम्हंद को दे दिया संपूर ब्रह्मान्द का आजमे ने दान लिया है क्योंकि इसमें देवता ब्रह्मा सारे प्राणी इसमें निवास करते हैं उसको अपराद मुट्ट कर दिया रिशी ले ख्षमा कर दिया रिशी ने फिर नम्रता से पूछा के प्रभो में राज्जी दे रहा था राज्जी के अंदर तो कितनी गाये थी आपने एक गाय पर मुझे इतना ख्षमा क्यों किया तो संतों ने महात्मा जे उतर दिया कि देखो आपकी दृष्टी राज्जी के वईभव पर थी गाय पर नहीं थी आपने मैं बेरा राज्जी लेलू राज्जी में जितना आपका सिमान Kryशत्र है जितना आपका वएभव है सोना चाली, हीरा मोती, मानीकि, सैनी सक्थी, एत्यादी यहाँ पर गृष्टी थी आपकी गाय पर गृष्टी थोड़े थी गाई के ग्रिष्टी नहीं थी इसलिए हम्हाब को नहीं मूल सके और अब आपकी गाई कर ग्रिष्टी गए तो अब गाई को खौन कर लिये राजम तुमारे सारे पाप उतर गए साथ तुमारे कोई दोश नहीं दिया तो ऐसी गाई देती यह सद्जिनो उस गाय के माराज सम ने अपनी अपनी वस्तु दूली और फिर प्रिठ्वी ने कहा कि अब आप ऐसा करो कि नगरों को बसाओ तब प्रिठ्व माराज ने नगर बसाए तालाब बनाए कुवे भावडिया सब पानी के संग्रे के स्थल बनाए पहले ऐसा नहीं था जीवनी अपन लोगों का और ही धंसे होता था फिर माराज प्रिठ्व ने यग्य किया इंद्र ने उनके यग्य में बाधा डाली और इंद्र को मारने के लिए जब गए तो मनु ने उनको मना कर दिया तब भगवाल आप प्रगट हो दे और प्रिठ्व माराज से कहन लगे कि देखो हम ख्षमा ये किसे बड़े प्रसन होते हैं आत्मी को कभी दूसरे की गल्ती देखनी नी चाहिए दूसरे का अपराज दिखता हो तत्काल अपनी ग्रिष्टी अपने शुद्ध आत्मा पर जानी चाहिए एक है शुद्ध है स्वयम जोतिर निर्गुणों संगुणा श्रय है वहाँ जानी चाहिए कभी भी दुखा जाए तो भाई अपने आनंद के अंदर चला जाना चाहिए देखो जोर से बरसात आती हो सारी सरीर पर बोचार आती हो ठंडी ठंडी लगती हो सीधा आत्मी दोड़ करती हो घर में जाकर एक तो रजाई की जाकर बैठ जाता है उसको आराम नहीं पाई ऐसे ही बाई बृत्ती में जब दुख पाता है प्राणी कष्ट पाता है उसको अपने आत्मा नंद की रजाई ओड़ लेनी चाहिए अपने स्वरूप में आकर बैठ जाना यहां कोई दुख नहीं कोई जनन नहीं कोई संताव नहीं कोई शत्रू नहीं कोई भित्र नहीं कोई परिवार नहीं कोई व्यापार नहीं कोई मकाम नहीं कोई दुकान नहीं कुछ नहीं बस अपने आप में आकर के बैठ जाना चाहिए देखो पेट पर चुँ अब mentorship तो हम हम तुम को मिले हैं और एक फुम को संकादी रिशी मिलेंगे अब बताओ तुम क्या चाहते हो संकादी रिशी मिलेंगे तुद दसजार कांं दे दो दसजार कांं दे दो अरे मैं सामने खड़ाओ मेरे दर्शन के लिए तुम दसजार मेत्र क्यों नहीं माँदे कि माराज सत्संग नहीं किया होगा तो आपके दर्शनों को हाँ कुई लाब नहीं किलेगा सत्संग ही तो भगवान को भगवान पैचाना कराता है श्रिष्टी भगवान है लेकिन सत्संकी दिना थोड़ी सृष्टी दिखती है उसके दिना तो कोई परवट है ये नदी है, ये मनुशे है ये बजार है, ये अमुक चीज है ये आकर दृष्टी दूख जाती है सत्संकी दृष्टी से दूखते है तब लगता है रहे भगवान गंगा के रूप में है भगवान पाड़ों के रूप में है भगवान मनुष्यों के रूप में है भगवान माताओं बेनों के रूप में है भगवान अमुक अमुक पदार्थों के रूप में है तो स्रिश्टीत साथ-शाथ भगवान यह ना दिखती का बिना सत्संग के नहीं दिखती इसलिए मारा आप तो हमको सत्संग दे रहे हैं तो दस हजार कान दो कि दस हजार कान का अरत क्या हुआ कि सत्संग की एक-एक बात को हम हमारे कानों में सुरक्षित रख ले और उन पर मनन करें कोई सस्थन की बात ब्यर्थ नहीं होती है दो कान हमारे लिए कम है भगवान बड़े खुश हो थोड़े दिनों के बाद संकादी रिशी आये राजा ने बड़ा स्वाज़त किया देखो इस राजा ने एक तो निजान में यग्य तो वो किये जहां बादा पढ़ती थी वो तो है यग्य है और यह है यही ग्यान यग्य ग्यान यग्य वो होता है जहां सामुत्यों की बिसे इसावश argument का नहीं होती ग्यान यग्य में केवल भाव चाहिए कि परमात्म तत्व की जिग्यासा रख करके हमको ज्ञान प्राप्ट करना है तो वहाँ संत महात्मा स्वत्य आजाए भगवान का विधान है तो इन्होंने एक यग्य किया और उस यग्य के अंदर वहाँ प्रजा को निमंत्रित किया और संकादी रिशी आगे संकादी रिशी आएं तो देखो उल्टी बात है हमको कोई मिलता है तो कहते हैं क्यों साब सब कुसल ख्षेम है ना सब ठीक है ना ऐसा पूछते हैं और पूछना भी चाहिए पर प्रितुन उल्टी बाते कि माराज मैं आप से नहीं पुछूँगा कि कुसल क्षेम है क्या जो नित्यमरंतर आनंदी आनंद में डूबे हुए है उनको कैसे कहे कि कुसल क्षेम है क्या उनके यहां कभी ऐख कुशल की संभाव नहीं दी गंगाजी में डूब की लगाई कहेंगे पाणी उकलता तो कोनी हो पाणी उकलता तो कोनी हो नी अरे पाणी गंगाजी का स्वताई छुंडा है यहां कभी पाणी उकलता ही नहीं है गरम होता ही नहीं है यहां प्रस्थी नहीं होता कि पानी कई पानी कोई घड़ो गरम तो कोई नहीं हो उन्नाला में भी कोई पुछ है लिए कि पानी घड़ो गरम तो कोई नहीं क्यों कि गंगा जी का पानी कभी गरम होता ही नहीं तो प्रस्थी पैदा नहीं होता एक परिए आपके कभी एक कुशन होता ही इसलिए प्रश्टी नहीं बनता कि आप कुसलक्षेम में है कि नहीं कुसलक्षेम है सनत कुमार भी कहले कि सादि कामराज मनुशिका निश्चित कल्यान कैसे होता है यही चाते हैं संप्रित्स भवेत असमिन ख्षेम केनांद साद भवेत तो ख़ो कि संत का अस्ली सथकार यही है कि उन्से कल्यान की बात पूची जाए यह असली सथकार है बाई योग चार तो कोई विसे सथकार नहीं अच्छे संत मिले और कैदे माराज आशिर्वात दे हो हमारे कोई बिमारी में हो हमारा जीवन सुख में हो ये संद का अपमान करते हैं ये संद का अपमान है कि जो उनसे हम लोकिक कामना करते हैं ये संद का अपमान है साथ पृष्टम सर्वे भूदी हिदात मना यही वास्तों में सर्वेशाम, वितनोतिशाम तमारा यही प्रस्ट सब का कल्यान करने वाला इससे हम बहुत सत्कृत होगे आनंदित होगे देखो राजन हम ज़्यादा सास्क्र की बात नहीं बताएंगे हम बताएंगे आपको कि या तो बिल्कुल संसार से असंग हो जाओ और यहा निर्गुणिया सगुण भगवान में प्रीम करने बस यह हमारे सारे निक्डेश का सार है अपनी संगत अच्छी रखो एकांत में रहकर वास्तविक तत्यका मनन करने कभी भगवान के लीला मृत को छोड़ करके और उपायों से तुमको शान्ती नहीं मिल सकती इस बात का पहले से ही पिचार करें भगती के बारा इरदय में खुब गेराई से जमा हुआ जो मैल है कारण शरीद के अंदर भी जमा हुआ मैल है जो सीरे ग्यान से भी लुप्ट नहीं होता है वो आशे बद्द नहीं होता है वो भगती से ही दश्ट होता है क्योंकि भगती से हमारा जो सुक्ष में एहंकार है वो एहंकार एहंकार भगवान के साथ चुड़ जाता है इसे पवित्र हो जाता है जैसे कितना ही कार्ट लगावा दुआ है उसको अगनी में डाल दू वो काट खतम बजाता है ऐसे भक्ति है वो अंजय करण में छिपावा सुक्ष में एहम भाव है वो एहम भाव मिटता है मैं हूँ श्री भगवान का मेरे श्री भगवान अनुभव ये करते रहो तजममता अभिमान मैं भगवान का हूँ अपने को भगवान के साथ जोडते ही हमारे एहम के अंदर आई हुई जितनी काटोंशरी की मलिंता है चिपी हुई सब समाप दो जाती है सब समाप दो जाती है और सबसे बड़ा जीव का स्वार्त होता है भगवान के चर्णों में फ्रेम करना उसे तो हो जाता है राजा ने कहा मारा लाज कितना अच्छा आपने उपाए देगा धक्ति का उपाए देगा हम तो सोचते थे कि ब्रामन लोग होते हैं ये तो दूर्थों के दिये वे अन्न से पलते हैं आज पता चला कि ब्रामन के द्वारा दिये उए अनसे सारी दुनिया पलती है। स्वमें वो ब्रामनों भूंते, स्वम वस्ते स्वम ददाती चै, ब्रामन अपना ही लेता है, सब को देता है, अपना ही ग्रहन करता है। और तस्रीव अनुग रहे नालम भुंजते क्षत्रियाद आये हैं, साब उसके दिये वे अन्न से पलते हैं, लोग देते में बामन दान दीव, ब्रामन है बापडो, इन कहीं देदो, बामन है, बामन है, गंगा के रुतत है, देदो विचारत कहीं देदो, इतना धीन समझ करक ब्रामन को दिया जाता है, वो दान, दान नहीं होता है, ने दैने के अपैक्षा कुछ थोड़ा वो जाय दने, अपर उससे तो ला देना ही अच्छा, इतना हीन क्यों समझते हो, और ब्रामन भी अमने को हीन समझ के, भामन हुआ या के देन दे देने, भामन हुदे, एक गर बड़ा प्रसन हो गया और उसका असर क्या हुआ महराज पिर्टों ने राजपाथ अपने बच्चों को दे दिया बद्री नायन चले गए और बद्री नायन जाकर विचार करने लगी क्या कि पृत्वी कहां से पैदा हुई जल से जल कहां से पैदा होता है अगनी से अगनी कहां से पैदा होती है वायू से वायू आकास से आकास तमू में एहंकार से एहंकार किस से पैदा होता है महतत्व से महतत्व प्रकृती से प्रकृती परमात्मा से परमात्मा की वो तो स्वते सिद्ध ऐसे सी दिवाई सिद्ध जाते जाते प्रत्याहार ज्यान करते करते परमात्मा में जाकर सिद्ध हो जाते हैं ऐसे सुख्ष्म जगत में इंद्रियेशू मनस्तान, तन्मात्रिशू यथोत भवव, इंद्रिया है वो तन्मात्रों में लीन होती है, इंद्रिया मन में लीन होती है, मन है वो अपने कारणों में लीन होता होता, एहंकार में लीन होता है, सारी स्रिष्टी एहंकार में लीन होने के बाद, फिर महतत्तो में लीन होती है देखो आप एहंकार को कही जगे सुनते हैं एक तो एहंकार अभिमान बोलते हैं ये अभिमान तो हमारा बनाया हुआ है एक प्रकृति का एहंकार होता है प्रकृति का जो एहंकार होता है वो बांगने वाला नहीं होता है जैसे मन हैं, गुद्दी हैं, नेकादी इंज्रिया हैं ऐसे ही वो प्रकृति का एहिकार होता है जिसमें मैं सब्द का प्रियूक करते हैं बड़े बड़े निरविमानी महाकुरुश भी मैं का प्रियूक करते हैं कि मैं वहाँ गया था मैं वहाँ ऐसे सुनता था, मैं महात्माओं का सप्संग करता था, उस मैं में कोई दोस्ट नहीं है, क्योंकि वो मैं तकृति का मैं है, वो प्राकृत मैं कभी बोलने में, चालने में, ध्यबार में ही काम आता है, अंदर में कोई नया, नई मान्यता बनाने में नहीं आता है, कौन क्या करें अभी कोई जैसे कह दे एक का नाम रादिशाम है कि रादिशाम को गिर्वतार करो तो हमारी संत रादिशाम जी को अगर कोई पकड़ेगा हूँ कि क्यों मैं थोड़े मेरे मेरो क्यों गिर्वतार करते हैं आगे देखो कि रादिशाम कौन है कि रादिशाम सनौ आप अमुक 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 ये तो मैं हुई नहीं नहीं तो राधिशाम नाम है ना कि नाम सामी होने से क्या हो गया बाकी आप जीजे तो मिलती ही नहीं एक एंकार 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 ये तीन चार दिए एंकार नाम आता है तो एक एंकार प्राक्रित होता है प्राक्रित एंकार का प्रयोग तो संत महापुर जिवन मुक्त महापुर सब करते हैं इसका उप्योग वो भी मैं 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 का प्रयोग करते हैं क्योंकि प्रकृति के अंदर रह रहे हैं प्रकृति की वानी का उप्योग करते हैं, प्रकृति की भुजन का उप्योग करते हैं, प्रकृति की शरी का उप्योग करते हैं, पर वो कीमल गवार करते हैं, मानिता में वे एलकार पादा नहीं देता, मानिता ही नई दंकी बना देते हैं, कि मैं विद्वान हूँ, मैं महिम प्रतो महराज ने अपना शरीर वही छोड़ दिया उनके साथ में पत्नी भी थी वो भी पृथो महराज के साथ चिता में बैठ गई और स्वते ही वो चिता प्रज्वलित हो गई हमारे सतिओं का यसा प्रभाव होता था वे सती आग लेकर के नहीं जाती थी पती के चिता में वे आग स्वयम उत्पर na करती थी अभी आपने सती का प्रसंग सुना न ऐसे ही अर्ची ने चिता बनाई अपने पती के शव को रखा और स्वयम भी उसमें बैद गई और स्वते ही चिता को प्रज्वलित किया उसके बाद ये सारा ग्रिष्टी देवांगनाओं ने देखा देखकर के आश्चरी क्या कियों हो मानवी शरीरों में आने के बाद भजन ग्रिष्टी से जो जीव में दिव्वता आती है वो दिव्वता देवताओं में कदा की नहीं आ सकती अब वहां बैठे बैठे बोलते हैं सेवन चितो मग्यत बतात मत ध्रुक छेन महता भुई अरे मानव शरीर प्राप्त करके लोग कितना कितना दुख पाते हैं मुक्स को आराम से प्राप्त कर सकते हैं पर विशेश विशत जते हैं विशेव के अंदर ये जीव अटकता है थोड़े थोड़े सुक के लिए जीव बड़ा बड़ा अपराग कर लेता है अरे इतना प्रयास मुक्स के लिए करते हैं इतना नहीं इससे आदा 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 न समसा, बोबन दस्मन उठाना बड़ा कथन है लेकिन पत्चड़ी पर ये दिस दबबा है, तो एक आद्चिrue उसको दका दे करके लिगा सकता है पत्च्ड़ी पर ये दिस दबबा है एक आद्मी दखा देगा तो वो जो है आराम से चल देगा कितना बजन होता है भाई एक डबे में कितने पईए होते हैं पर पत्री पर है थोड़ी सी सक्षी से वो गुड़त जाएगा ड़ाशन तो पिर कहना ही क्या है एक अंगुली से ही तका परियाब पहे ऐसे ही मोक्स के लिए मोक्स की पत्रिया ये मालों मुक्स की पत्रिप कर आया हुआ थोड़े प्रयास से अपना मुक्स कर सकता है परणत्य यह नहीं करता तो देवता उनको बड़ा आस्च्टरी होता है विशेशों विशच यतने इतना प्रयास विश्यों के लिए मानन शरीर में अरे इसके लिए तो हम बहुत है हमारे जो विशय वो मनुश्यों को कभी मिलेगा ही नी जैसे हम लोगों को गंडगी से भरे हुए सुवर को देखकर घृणा होती है ऐसी घृणा देवताओं को हमारे शरीरों से दूर से होती बड़ी बदबु आती है देवताओं को हमारे शरीरों से इतनी बदबु आती है फिर भी देवता कहते हैं मानो शरीर मिले अरकाब वो ग्यान मिले वो उसा मिले वो हमको कल्यान करने की सामत भी मिले इसलिए देवता लोग मानो शरीर की आचना करते हैं वे देव का लोग कहते हैं, लगवाप वर्ग्यम मादुश्यम विशेशु विशक्चते, अस्तू पिर तुम्हाराग अपने धाम में चले गए, पस्चात उनका बेटा राजा हुआ, उस बेटे के बाद उस बेटे के छैप लड़के हुए, वे लड़के उनका एक लड़का हुआ प्राची नुबर भी, उसके दस लड़का हुए तो एक ही नाम सब का प्रचेता, एक ही नाम, पिता ने का जाओ बेटा, आपने तो परंपरा की यही है, कि भगवान की भक्ती करो, और पस्चिम दिशा में जाओ, पस्चिम दिशा में जाओ, पस्चिम दिशा कोई ज चारों दिशाओं में वर्नन आता है, यही आगया ना कि पस्चिम दिशा में जाओ, क्यों? भगवान की भगवान की भजन करने में कोई दिशावादत नहीं होती, अस्तिक, पस्चिम दिशा में गए, तो वहाँ एक पालाब के किनारे से जा रहे थे, तो अंदर एक खुब दिशाओं के नाचने की भणे की छवादत, धवनी आ रहे थी पाड़ी की अंदर, तो वो दसों के दसों भाई खड़े हो गए, विचार की क्या हो गए? क्या धवनी है हिए खड़े रहे तो यहीं धवनी देखते ध्वनी को सुनते सुनते दीरे धिरे पहले कुछ जटायो दिखी जड़ाएं दिखी तिर किसूर और फिर अरे चंद्रमारी तो साक्षा भगवान संकर अपना मृत्य करते करते बड़े आनंदित होते होते प्रगट वे भगवान संकर के पावन दर्शन की क्या चेहरे पर किरपा उनकी ठपक रही थी हाद चेह आशिर्वार दे रहे थ बड़ी स्था से प्रणाम किया भगवान संकर ने कहा कि तुम प्राचिन बर्वी के पुत्र हो और ये माराज पिर्दु के परपौट रहो हाँ मारा प्रपौट हो क्या तरने जारे है कि भगवान की आराधना करने जारे आराधना का तरीका मालूम है कि वो तो नहीं जारे देखो भगवान की आराधना करो सबसे पहले भगवान को नमस्कार करो जितने नाम बोले जाए ए भगवान आप ऐसे हो आपको प्रणाम आपको नमस्कार, आपको नमस्कार फिर भगवान के स्वरूप को आप चितमे लाओ कैसा भगवान का दिव्य स्वरूप है फिर उसके बाद, फिर उसके बाद भगवान को अपना मानोगी भगवान मेरे अपने है, अपने भगवान है इसलिए अपने भगवान से हम कुछ भी कह सकते हैं तो जैसे बच्चा मा को अपना मान करके मा से कुछ भी कहता है इसी प्रकार सादक भगवान को अपना माने और अपना मान करके वह फिर भगवान से अपनी बात कहे तो देखो नमस्कार, ध्यान, अपनापन और फिर प्रार्थना करे प्रार्थना में इतनी बात का है कि बस मेरे से बजननी होता है प्रभू मेरे अंदर ये एक कमिया है मेरे अंदर ये एक कमिया है, ऐसा है, वैसा है ये प्रार्थना करने चाहिए प्रार्थना करने में कभी अपनी विशेस्ता पर ध्यान नहीं देना चाहिए ऐसे भगवान के सामने दीन होकर कि प्रार्थना करे ये योगा बेश है नमसकार भगवान के स्वरूफ का अंतर ध्यान और फिर भगवान के साथ अपना पन और अपने पन से अपने अंदर आएवे दूरगुणों को दूर करने के लिए प्रार्थना करना ये चार क्रम है इस क्रम से जो ज्यान करता है भगवान उस पर बड़ी प्रसंद हो जाते है ये योगा देश है योगा देश इसको स्विकार कर लिया इदर प्राचीन बड़ी प्रचेताओं का जो पिता उसके पास नारजी आये अब देखो कोई कोई लोग कहते हमको सफसंग नहीं मिलता हम क्या करें और हम सफसंग के बिना नहीं रह सकते तो क्या करो अपने अंदर सफसंग करो बैठ करके अपने अंदर क्या सफसंग करें तो वो अंतरिक सफसंग करने की यहां नारजी विद्या बताते है प्राचीन बड़ी थे ये यग्जी बहुत करते थे भगवान में कोई भक्ती वगरे नहीं थी तो नारजी ने जाकर उनको कहा कि प्राचीन बड़ी जी क्या कर रहे हो कि यग्जी करता हूँ शुब करम है अरे यग्जी तो करते हो पर यग्जी में बकरा भी तुम मारते हो हिंसा भी तुम करते हो ये तो यग्जी का विदान है अरे नहीं बाबा हिंसा और यग्जी दोनों का मेल नहीं होता कि शास्त्र में लिखा है यग्य तो यग्य के अंदर एक पशो की तो बली होती है अरे नहीं बाबा जो आजमी हर दम बली करता ही रहता है उसको कहा कि यग्य के अंदर ही करो दूसरी जगे मत करो तो यग्य ने करने में यग्य में भी हिंसा मत करो इसमें पताथ परिये है शास्तर में यग्य तो लिखा है पशोर आलबनम हिंसा पशो को हिंसा के निमित ले आए और उसका सस्तर से केवल सपर्स करा दिया और छोड़ दिया हिंसा हो गई तो मूल ताथपरी में मूल ताथपरी में बात है उसको एहुंसत बनाना जो हरदम बक्रे कारता था उसको कहा जिस तुम एक यग्य में एक बक्रा कार सकते हो फिर यग्य के अंदर कारने लगा तो कहा देखो यग्य तो बिना प्राव ये भी हो सकता है फक्रा लाए हो शस्त्र का यह उस पर्ष कर दिया बस हिंसा हो गई फक्री को छोड़ दो तो उसके ती हिंसा ठुड़ाई ही ना ऐसे आईसक बनावे के लिए किसाब मेने तो बहुत काटे है ऐसे तो काटे है तो मेरी नजर से आस्मान में दृष्टी दोड़ा हो और देखो यह सब के सब विक्रा लूप के विर तुमारी प्रतीक्षाश करते हैं तुम मर जोगे तो यह सब के सब तुमको खाने के लिए बैठे हैं ए महराज यह तो बड़ा विक्रित रूप है इंकार यह एक एक पशू कितनी कितनी वार तुमको खाएंगे लेकिन मरोगे नहीं तुम नरपका दुक ऐसा होता है कि जिसमें प्रांग नहीं जाता है लेकिन खूब खश्ट पाता है यह सब तुमको नोचेंगे मरोगे नहीं कोई कैसे कोई कैसे तुमको खाएगा फाड़ेगा